आज मैं आपके साथ गोंद कतीरे की बहुत अमेजिंग रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जिसको बनाना बहुत एजी है और उसके फाइदे इतने हैं कि आप गिनते गिनते तक जाओगे इसके लिए यहां पर देखे मैंने गोंद कतीरा लिया है एक तो गोंद होती है और एक यह गोंद कतीरा होता है गोंद को तो हम सर्दियों में यूज करते हैं और यह गोंद कतीरा होता है यह पानी में भिगो कर यूज किया जाता है यह गर्मियों में यूज करते हैं इसकी त भिगो कर इसको रात भर पानी में रख देंगे और यह देखिए अपनी जितना हम भिगोएंगी न उससे चार गुना तक फूल जाएगा और यहां पर एक चमच मैं खस खस ले रही हूँ और साथ से आठ मैंने यहां पर बादाम लिये हैं दो छोटी लाइचिली हैं इनको मैं अभी बिना चिले ही जूस करूँगी और साथ ही थोड़े से यहां पर गुलाब की पंकडियां हैं इनको भी हम भिगो देंगे इसका बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है बहुत अच्छी खुश भुआती है रात भर के लिए हमने इसको धोकर अच्छी तरह भिगो दिया और यह हमने खसकस और बादाम भी भिगो दिये थे यह भी फूल गए है अच्छे से और यह देखे चोटी इलाइची जो है यह भी पूरी तरह फूल गई है और बाद में हम इसके सीड्स अलग कर लेंगे और इस तरह साबुत भिगोने से इसकी खुश्बू बहुत अब इसमें हम यही थोड़ा सा पानी जूस करेंगे क्योंकि हमने इनको दोकर भिगो अधादा पानी जूस करेंगे और इसका हमने एक अच्छा सा यह पेस्ट तयार कर लिया है यह बहुत ही ठंडा होता है गोंत कतीरा और खसकस यह सब हमारे दिमाग के लिए बहुत एनरजी देने वाली चीजे हैं और आज इसमें मैं मिश्री डाल रही हूं मिश्री की तासीर भी ठंडी होती है आप चाहे हमारा गाड़ा सा दूत तयार हो गया है और इसको अब हम एक मिट्टी के सकोरे में ही निकाल लेते हैं देखें मिट्टी के सकोरे में भीगोने का मतलब यह होता है कि तो यह इसकी तासीर ठंडी है और मिट्टी के बरतन में भीगोने से यह और भी ठंडा हो जाता है अब इ और इसके एक अमेजिंग सी रेसिपी हम बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट इन्हेंस करके बनाएंगे तो सबको यह बहुत पसंद आएगी और गर्मियों में यदि हफते में दो तीन बार भी खा लिया जाए ना तो बहुत सी बिमारियों से हम चुटकारा पा सकते हैं सबसे ज हम ये और साथ ही ऊपर से थोड़ा से हम इसमें पिस्ता और लगा देते हैं ताकि देखने में बहुत सुंदर लगे यह और इस तरीके से एक-ेक रोज बैटल पर भी इसके उपर लगा देते हैं क्योंकि जितना अच्छा हम इसको अट्रेक्टिव बनाएंगे तो बच्चे खुशी से इसको आपसे मांग मांग कर खाएंगे और इसको और भी ज्यादा अमेजिंग टेस्टी बनाने के लिए यहाँ पर में पास रोज सिरिप है उससे मैं इसको थोड़ा सा गार्निश कर देती हूँ तो यह देखे गार्निश करने के बाद यह हमारा गोंद कतीरे की रैसिपी कितनी सुन्दर लाजवाब लग रही है देखते ही मन कर रहा है सुबह सुबह इसको ठंड़ा है